Hello and welcome to Hope Tushant Yadav. आज है 22 जून 2022। आज मैंने the Indian express उठा लिया। एक्सप्लेन सेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब है, what is the point of interest rate hike. अगर इन्फ्लेशन सप्लाई साइड की वजह से है, फूड इन्फ्लेशन, फ्यूल इन्फ्लेशन, ये सप्लाई साइड इश्यूज की वजह से, तो हम इंटरेस्ट रेट बढ़ाकर डिमांड साइड को क्यों इंपैक्ट करना चाह रहे हैं? अरे बड़ा अच्छा क्लैरिटी है कॉन्सेप्ट में, मैं आपको समझाऊंगा। साथ में मैं Economy का हर चीज़ कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, डिफरेंट न्यूज़पेपर के डिफरेंट न्यूज़ आर्टिकल को कवर करने की कोशिश करता हूँ, ताकि मैं आपको Economy में तो सब कुछ दे पाऊँ एक ही चैनल पर। मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, मैंने आपको Economy का पूरा कोर्स करवा दिया, Economy के मैंने current affairs and contemporary issues आपको पूरे कवर करवा दिए, Economy के की कॉन्सेप्ट कवर करवा दिए, Economy का इस बार का बजट और इकोनॉमिक सर्वे कंप्लीट करवा दिया। अब Economy की न्यूज़ आर्टिकल्स कवर करवा दे रहा हूँ। और क्या चाहिए, एक channel all economy is complete. और क्या चाहिए भैया इस चैनल से आपको? अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो लाइक नहीं करते हैं, तो सोच लीजिए आप किस तरह से मुझे अपना सपोर्ट दे रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, पर अगर नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ कर लीजिएगा। एक सब्सक्राइब करने से, एक लाइक करने से आपका कोई मॉनेटरी टर्म्स में कुछ भी नहीं जाएगा, बस मुझे एक सहारा मिलेगा, आपके कमेंट से मुझे एक, एक, एक इंस्पिरेशन मिलता है कि let's do one more time और करके देखते हैं। दो सालों से लगातार कर रहा हूँ, आपका मोटिवेशन, अगर आप कमेंट करते हैं तो मोटिवेशन जो मिलता है उसकी वजह से ही मैं इस चीज़ को कंटिन्यू कर पा रहा हूँ। तो प्लीज़ मुझे मोटिवेट कीजिए, मैं आपके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट, वैल्यूबल कंटेंट ला सकूँ। मैं, अ, क्वालिटी में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता हूँ, आपको पता है ये चीज़। लास्ट में जो मैंने upsc pre 2022 के पीछे जो दो दो चार चार मिनट की वीडियोस बनाई, लास्ट की जो दो वीडियोस हैं उससे डायरेक्ट दो क्वेश्चन आए, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट भी नहीं कह रहा हूँ, डायरेक्ट दो क्वेश्चन आए। तो अगर आप वो चीज़ों को देख रहे होंगे तो आप समझ पा रहे होंगे। अगर मैंने आर्ट एंड कल्चर के आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं तो वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से वो टॉपिक्स आए हैं, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने किस तरह से खोजे हैं ये ट्रिक भी समझाई है। ऐसा नहीं कि मैं वो चीज़ बचा के चल रहा हूँ, मैं वो ट्रिक भी साथ में समझा रहा हूँ। आज लेकिन बात करेंगे what is the point of this interest rate hike. Simply put question and answer के फॉर्म में ये चीज़ दी गई है और बहुत बढ़िया एक्सप्लेन की गई है। इसके पीछे का कोई बैकवर्ड लिंकेज नहीं है। ये इतना अच्छा एक्सप्लेन किया इन्होंने हर एक चीज़ को कि इसमें पूरा कॉन्सेप्ट ही है, और कॉन्सेप्ट ही है जान Economy में, कॉन्सेप्ट ही पूछता है Economy में, यूपीएससी में, यूपीएससी के मेंस में भी कॉन्सेप्ट पर आधारित जो है सवाल पूछे जाते हैं। Concept itself is very much important when we talk about the economy section in UPSC. तो यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से इसका कोई बैकवर्ड लिंकेज नहीं। अगर ये समझ गए तो सबको समझ गए। Let me explain. भाई इतनी ढेर सारी बातें कर ली सर, एक्सप्लेन तो कर दीजिए, क्या बात हो गई ऐसी। पहले तो ये बात समझ लो कि यूएस का सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व जो है और हमारा आरबीआई दोनों ही इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं इस समय पर। कोई रेपो रेट बढ़ा रहा है, कोई अपनी पॉलिसी रेट बढ़ा रहा है, और दोनों ये कर क्यों रहे हैं? ताकि वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकें, इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकें। यूएस चाहता है कि इन्फ्लेशन वहां पर 9% पहुंच गया, अरे बाप रे बाप, वो चाहते हैं उसको खींच के 2% पे ले आए।
हमारा इन्फ्लेशन का रेंज है four plus minus two percent. RBI चाहता है कि इस रेंज में रहे, रेंज बाउंड रहे, रेंज के बाहर चला जाता है। तो दोनों ही सेंट्रल बैंक ये कोशिश कर रहे हैं कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सके। ठीक है भाई, इस कोशिश में ये क्या करते हैं, लेकिन आपको बात समझनी पड़ेगी। मैं हर चीज़ बड़ा सिंपल वे में आपको पुटअप करूंगा और चीज़ों को सिंपली समझते जाइएगा। और अगर नोट डाउन करने की कोशिश करना है तो नोट डाउन भी कीजिएगा, पर कॉन्सेप्ट पहले समझ लो। कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो नोट डाउन करने की जरूरत वैसे ही नहीं पड़ेगी। बात समझ रहे हो? तो इन्फ्लेशन जो है वो काबू करने के लिए रेपो रेट को, पॉलिसी रेट्स को जो सेंट्रल बैंक है उसको इंक्रीज करता है ताकि Economy में मनी सप्लाई को कंट्रोल कर सके, हेंस इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सके। लेकिन जब भी रेपो रेट, पॉलिसी रेट बढ़ाए जाते हैं तो प्रॉब्लम क्या होती है? अगर हम किसी भी Economy की जीडीपी देखें बाय एक्सपेंडिचर मेथड, माफ कीजिएगा मैं दोबारा आता हूं इस पर, माफ कीजिएगा दोबारा आ गए भाई। जीडीपी बाय एक्सपेंडिचर मेथड जब देखते हैं तो C plus I plus G plus N X होता है, ये पता है। Consumption by households, investment by firms, government spending, net of export minus import. Net of export मतलब एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ये आप जानते हैं। बेसिक्स पे मैं बहुत ज़्यादा अंदर नहीं जाऊंगा, मैं चीज़ों को उ-, समझाने की कोशिश करता हूं। अगर आपने बेसिक पढ़ रखे हैं, अगर नहीं पढ़ रखे हैं, Economy का फुल कोर्स है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कर लीजिएगा। अगर समझ नहीं आएगा वो कोर्स करने के बाद कि Economy है क्या, I will pay you thousand rupees, आपको कुछ भी पे नहीं करना, मैं आपको उल्टा दूंगा। <laughs> इतना दावा है मेरा। तो अगर रेपो रेट बढ़ा दोगे, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दोगे, तो लेंडिंग रेट भी बढ़ जाएंगे। क्यों? मॉनेटरी पॉलिसी ट्रांसमिशन होगा। अगर मॉनेटरी पॉलिसी ट्रांसमिशन होगा, यानी बैंक अगर आरबीआई से, अगर अपनी केस की बात करें, बैंक अगर आरबीआई से बहुत महंगे लोन लेंगे क्योंकि पॉलिसी रेट, रेपो रेट बढ़ा दिया गया है, तो बैंक अपना लेंडिंग रेट भी बढ़ा देगा। और जब लोन Economy में महंगे हो जाएंगे तो कोई बहुत ज़्यादा इंसेंटिवाइज नहीं होगा लोन लेने के लिए, बोरो करने के लिए। उसकी वजह से Economy में बोरोविंग कम हो जाएगी। बोरोविंग जैसे कम होगी, अगर कोई लोन नहीं लेगा तो कंजम्पशन कम हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगा, इसलिए जीडीपी भी कम हो जाएगी। तो एक खतरा जो लूम करता है हमेशा इस चीज़ में, रेपो रेट बढ़ाने में, वो है recession. Economy can go into the recession. Inflation बहुत ज़्यादा है तो लोगों के हाथ में पैसा कम करने के लिए, ताकि वो बोरो कम करें, इसके लिए आपने रेपो रेट तो बढ़ा दिया, हाँ ठीक है, लोगों का लेंडिंग रेट बढ़ गया बैंकों का, तो लोग अब बोरो कम करेंगे तो हाथों में पैसा कम आएगा, तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा क्योंकि डिमांड कम करेंगे वो। लेकिन साथ में प्रॉब्लम ये है कि डिमांड कम करेंगे तो कंजम्पशन भी कम करेंगे और इन्वेस्टमेंट भी कम करेंगे, तो जीडीपी भी कम हो जाएगी। I hope you are developing this art, ये लिंकेज करने का आर्ट डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जीडीपी का कोई पॉइंट नहीं है, पर जीडीपी का पॉइंट लाना पड़ेगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट कनेक्शन है। Economy can go into the recession. और सोचिए इस चीज को कि अगर Economy स्टैग्नेशन में है और साथ में इन्फ्लेशन है, तो एक प्रॉब्लम जो लूम करती है वो क्या है? स्टैगफ्लेशन की प्रॉब्लम है। I hope कि अब चीजें कनेक्ट हो रही हैं। तो प्रॉब्लम क्या है कि रिसेशन में Economy जा सकती है। जब सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है, रेपो रेट बढ़ा रहा है, पॉलिसी रेट बढ़ा रहा है, तो उसकी वजह से लेंडिंग रेट जब महंगे होते हैं तो Economy जो है, खतरा ये है कि स्टैग्नेट हो सकती है और रिसेशन में भी जा सकती है। What is recession by the way? Recession क्या होता है?
साफ साफ लिखा है, the technical definition of the recession requires an economy to contract for two consecutive quarters. Quarter मतलब तीन महीना, टू कॉन्सिक्यूटिव क्वार्टर्स के लिए अगर Economy जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाए लगातार, तो उसे हम बोलते हैं कि economy is went into the technical recession, जो कि हम जा चुके हैं कोविड नाइनटीन के फेज में। अगर आपको ये चीज़ें याद हों, समझ गए तो रिसेशन में जा सकते हैं, ये बात समझ गए। इन्फ्लेशन होता क्या by the way, why is inflation bad, वो तो समझेंगे बाद में। What is inflation? Inflation में चीज़ों के प्राइस बढ़ जाते हैं, the rate of the increase in the price. तो प्राइस राइज में आज कोई चीज़ सौ रुपए की कल एक सौ बीस रुपए की हो जाए तो मतलब क्या है कि इन्फ्लेशन आ गया है, महँगाई डायन खाए जात है, इतनी महँगाई बढ़ रही है, टमाटर के भाव बढ़ गए, you know प्याज के भाव बढ़ गए, आम आदमी खरीद नहीं पा रहा, वो प्याज नहीं खा पा रहा, टमाटर नहीं खा पा रहा। क्यों? क्योंकि चीज़ों के प्राइस बढ़ गए हैं, वो खरीद ही नहीं पा रहा है। दूसरी चीज़, या तो ये भी कह सकते हैं कि आपके पास जो भी रुपया है उसकी परचेजिंग पावर डिक्रीज हो गई है तो भी इन्फ्लेशन आ गया है। तो inflation is what? Increase in the rise of price, rate at which price rises and decrease in the purchasing power of the currency. इसका मतलब क्या है कि इन्फ्लेशन, इसका मतलब भैया ठीक है। और इन्फ्लेशन कैलकुलेट कैसे करते हैं इंडिया में? सीपीआई कंबाइंड का यूज करते हैं। ये मंथ ऑन मंथ बेसिस पर होता है, यानी अगर मैं कहूँ कि जून में इन्फ्लेशन फोर परसेंट है तो इसका मतलब क्या हुआ कि पिछले जून में जो प्राइस था चीज़ों का वो इस जून में, यानी जून दो हज़ार इक्कीस में जो प्राइस था, जून दो हज़ार बाईस में जो प्राइस है उसके बीच में चार परसेंट का अंतर है। यानी अगर जून दो हज़ार इक्कीस में सौ रुपये था एक किलो प्याज का भाव, तो जून दो हज़ार बाईस में एक सौ बीस रुपये है या एक सौ चार रुपये है, तो चार परसेंट का क्या है ये मंथ ऑन मंथ, यानी पिछले साल के मंथ को इस साल के उसी मंथ से कंपेयर करेंगे और देखेंगे कितना प्राइस का इंक्रीज हुआ है। इसे हम बोलते हैं तरीका इन्फ्लेशन को मेजर करने का, मेजरमेंट ऑफ इन्फ्लेशन। करते किससे हैं? सीपीआई कंबाइंड का यूज करते हैं। करता कौन है? एनएसओ करता है। मिनिस्ट्री कौन सी है? मॉस्पी है। <laughs> कवर हो रहा है सब कुछ, कवर हो रहा है, बेसिक्स कवर है एकदम, ठीक है। इन्फ्लेशन बैड क्यों है? क्योंकि आपके पैसे को खाता है। अगर पैसे को क्यों खाता है भाई? कल चीज़ सौ रुपए की थी, आप पांच समोसे लाते थे, आज सौ रुपए में पांच समोसे क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि एक सौ बीस रुपए में पांच समोसे आ रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन बीस परसेंट से बढ़ गया है, ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो गया है। तो अगर आज एक सौ बीस रुपए से पांच समोसे आएंगे, कल सौ रुपए से पांच समोसे आ रहे थे, तो जाहिर सी बात है आज सौ रुपए से कम समोसे आएंगे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही तो हुआ कि परचेजिंग पावर कम हो गई है। आप उसी पैसे से कल ज़्यादा चीज़ें खरीद पा रहे तो आप आज कम खरीद पा रहे हो, यानी पैसा का परचेजिंग पावर कम होने का मतलब कि वो उसकी कैपेसिटी इरोड हो रही है, इसलिए इन्फ्लेशन बैड है Economy में। लेकिन एक लेवल तक अच्छी है, एक लेवल से ऊपर जाए, यानी अगर सिक्स परसेंट के ऊपर चला गया, हमने तय कर रखा है फोर प्लस माइनस टू परसेंट, अगर सिक्स परसेंट से ऊपर चला गया तो भी बैड है, अगर टू परसेंट से नीचे चला गया, डिफ्लेशन भी, भी हो गया, डिसइन्फ्लेशन डिफ्लेशन हो रहा है तो भी बैड है। ये डिफ्लेशन क्या है, डिसइन्फ्लेशन क्या है, रिफ्लेशन क्या है, एक्फ्लेशन क्या है, अरे जरा समझाना मुझे कॉमेंट बॉक्स में, तुम्हारे कॉमेंट बहुत कम आ रहे हैं इस बार। ठीक है, ये समझ गए। तो what is causing inflation, इस समय हो क्या रहा है, इन्फ्लेशन किसकी वजह से? तो दोनों फेडरल रिजर्व, अब बहुत इंपॉर्टेंट चीजें शुरू हो रही हैं, अब यहां से पूरा कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी शुरू हो रही है। अभी तो मैंने कॉन्सेप्ट बताया, अब क्लैरिटी लेना शुरू करो। यहां पर देखो, दोनों यही बात बोला कि इन्फ्लेशन बढ़ क्यों रहा है, because of the you know inflation इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि सप्लाई साइड कंस्ट्रेंट्स की वजह से, किसमें, फूड एंड फ्यूल की वजह से। तो current inflationary spike is due to the supply side constraint, <clears throat> in particular due to the rising cost of food and fuel. तो फूड एंड फ्यूल के जो कॉस्ट बढ़ रहे हैं उसकी वजह से इन्फ्लेशन है। तो अगर सप्लाई साइड से इन्फ्लेशन है, आप रेपो रेट <clears throat> माफ कीजिएगा, आप रेपो रेट और पॉलिसी रेट्स को बढ़ाकर आप तो डिमांड साइड को कंट्रोल करते हो, तो ये किस तरह से सप्लाई साइड को मैनेज करेगा, समझिएगा, इन सब चीज़ों को समझिएगा। तो यहाँ पर इन्फ्लेशन किसकी वजह से है, फूड एंड फ्यूल प्राइसेस की वजह से है, समझ गए। But how will raising the interest rate reduce the food and fuel prices, कितना बढ़िया लिखा है। It won't, it won't reduce the, you know price of the food and fuel, क्योंकि ये तो डिमांड साइड को इंपैक्ट करता है raising interest rate, it will not impact the food and fuel prices directly, ये इंपैक्ट नहीं करेगा। तो यूएस फेडरल रिजर्व से जब एक जर्नलिस्ट ने पूछा कि आप जो हैं अगर इतना ढेर सारा इंटरेस्ट रेट बढ़ाएँगे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए तो रिसेशन भी आ सकता है Economy में। तो पॉवेल साहब, जो जेरेमी पॉवेल साहब है यूएस फेडरल रिजर्व के जो चेयरमैन हैं, उन्होंने बोला कि हम क्या करें, हम भी हेल्पलेसनेस फील, अ, मतलब, अ, एडमिट कर रहे हैं कि हम भैया इस चीज़ में कुछ भी नहीं कर सकते हैं, हमें इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना ही पड़ेगा under any circumstances, because of the factors that are not under our control. कुछ फैक्टर्स है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है और सब कुछ Economy में हमारे कंट्रोल में नहीं होता है। हम सिर्फ एक रेगुलेटर हैं, हम चीज़ों को रेगुलेट करने की कोशिश करते हैं कि कंटेन करने की कोशिश कर सकें, but some things are beyond our control also. और यही चीज़ आरबीआई ने बोला, यही चीज़ आरबीआई ने बोला कि हम भी हेल्पलेस, मतलब हेल्पलेस हैं, हम क्या करें, हमें पॉलिसी रेट बढ़ाने पड़ेंगे। हम भी ये मानते हैं कि it won't change, food and fuel के प्राइसेस डायरेक्टली चेंज नहीं करेगा हमारा बढ़ता हुआ इंटरेस्ट रेट, ये डायरेक्टली चेंज नहीं कर सकता है। तो हमें अपना पॉलिसी रेट बढ़ाना तो है क्योंकि हमें इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है। क्यों करना है, कैसे करना है, अभी आगे बता, आगे बताता हूँ मैं आपको। लेकिन उसकी वजह से रिसेशन का खतरा है, वो भी हम एक्सेप्ट करते हैं। पर इंडिया को रिसेशन का खतरा इतना नहीं है बाकी इकॉनमीज को जितना खतरा है because of our resilience, जो कि मैंने कल बात की थी उस पॉइंट पर, तो वो पॉइंट पर मैं दोबारा आज बात नहीं करूँगा, ठीक है, बात समझ गए। और जो भी हमारे यहाँ सीपीआई कंबाइंड में जो भी इन्फ्लेशन है उसका 60% जो इन्फ्लेशन है वो फूड एंड फ्यूल प्राइसेस की वजह से। कुछ समय पहले मैं आपको टमाटर के बारे में बता रहा था कि टमाटर बहुत महँगे हो गए, उसकी वजह से इन्फ्लेशन है, ठीक है। तो सवाल ये उठता है कि जब इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से food and fuel prices control नहीं होते हैं, सप्लाई साइड पर इंपैक्ट नहीं होता है, तो क्यों फिर ये सेंट्रल बैंक मरे जा रहे हैं और इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जा रहे हैं? और इन-, इनको पता है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से food and fuel price control नहीं होंगे, लेकिन एक प्रॉब्लम और आ जाएगी Economy में, वो है रिसेशन, वो है स्टैग्नेशन। तो उसकी वजह से आप ऐसा काम कर ही क्यों रहे हो?
Now the answer lies in in what are the inflationary expectation. कभी हम जब बात करते हैं कि यहाँ पर कि इन्फ्लेशन का एक्सपेक्टेशन, अब ये आम जनता पर आ गया, ये हम लोगों पर आ गया कि हम क्या सोचते हैं इन्फ्लेशन के बारे में, कि आगे चल के इन्फ्लेशन कैसे रहने वाला है, क्या फ्यूचर में इन्फ्लेशन बढ़ेगा या घटेगा, और अगर बढ़ेगा तो उसकी वजह से हमारा इकोनॉमिक बिहेवियर अलग होगा और घटेगा तो उसकी वजह से इकोनॉमिक बिहेवियर अलग होगा। और ये जो इकोनॉमिक बिहेवियर है इसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, इस माइंडसेट को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं इंटरेस्ट रेट बढ़ाकर। बड़ा अच्छा है, मैं आपको समझाता हूं कि आप सोचिए कि आप एक कार बाय करना चाहते हैं जिसकी कॉस्ट अगले साल 20% बढ़ जाएगी। आप समझिएगा इस चीज़ को। लेट से एक कार आपको परचेज करना है जिसकी कॉस्ट 20% अगले साल बढ़ जाएगी, तो आप क्या करना चाहोगे? आपको पता है कि 20% से इस कार के प्राइस में इन्फ्लेशन आ जाएगा, तो आप सोचो कि इस कार को अभी क्यों ना परचेज कर लो, अभी परचेज कर लो। तो आपका इकोनॉमिक बिहेवियर कैसा होगा, क्योंकि आपने फ्यूचर में एक्सपेक्ट किया कि आगे चल के कार के प्राइस बढ़ जाएंगे, तो आपका एक्सपेक्टेशन ये था, इसलिए आपने क्या किया, आपने सोचा कि अभी कार खरीद लेते हैं, इससे अच्छा है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन ये हो गया। दूसरा आप ये सोच सकते हैं कि अगले साल हो सकता है कि 10% से प्राइस बढ़े, you know price बढ़े, और मेरा जॉब जो है जहां पर मैं नौकरी करता हूं, मैं अपने बॉस से कहूंगा कि मेरी सैलरी को 15% से बढ़ा दीजिएगा, यानी इन्फ्लेशन बढ़ा 10% से और आपकी सैलरी बढ़ी 15% से, तो आपको 5% का तो गेन हो रहा है। तो आप क्या सोचोगे कि ठीक है यार अगले साल खरीद लेंगे, अगले साल 10% इन्फ्लेशन होगा, मेरी सैलरी बढ़ जाएगी, तो नेट में मुझे 5% का गेन हो जाएगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरी तो 5% की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी ना, क्योंकि मेरी सैलरी बढ़ जाएगी, तो 10% अगर इन्फ्लेशन बढ़ भी जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं अपना डिसीजन, इकोनॉमिक बिहेवियर को डिले कर देता हूं कार खरीदने वाले को, तो कार मैं अगले साल खरीदूंगा। That means कि what is your inflation expectation, ये चीज़ें पर डिपेंड करता है कि आप क्या, कैसा आपका इकोनॉमिक बिहेवियर है। अगर आपको लगेगा कि चीज़ें महंगी हो रही हैं तो आप तुरंत खरीदना चाहोगे, और अगर आपको लगेगा कि ठीक है बाद में इन्फ्लेशन कम रहेगा तो आप अपने इकोनॉमिक बिहेवियर को उस तरह से मोल्ड करोगे। I hope you are getting the point जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर ये चीज़ समझिए। और अगर आपको लग गया कि आगे चल के प्राइस तो बहुत घटने वाले हैं, मतलब कोई चीज़ आज 100 रुपए की है तो कल के दिन 80 रुपए की हो जाएगी। इन्फ्लेशन कोविड में ऐसा हो गया ना, कुछ चीज़ों के प्राइस बहुत गिर गए थे, कुछ चीज़ों के प्राइस बहुत बढ़ गए थे, तो डिफ्लेशन जैसी सिचुएशन आ जाए, यानी डिक्रीज इन द प्राइस, अगर प्राइस में डिक्रीज हो गया, डिफ्लेशन हो गया, तो, तो आप सोचोगे यार आगे चल के अगर डिफ्लेशन होने वाला है तो मैं अभी क्यों खरीदूं, मैं तो बाद में खरीद लूंगा ताकि सस्ता सामान मिल जाएगा मुझे। This is called inflation expectation. आप क्या एक्सपेक्ट करते हो इन्फ्लेशन से, आगे चल के आपका क्या प्रेडिक्शन है। Now, by increasing this interest rate, we are containing the inflation expectation. We are looking forward to, you know, change your behavior by your thought process. आपके thought process में impact डालकर आपकी inflation expectation को change किया जाए, ताकि आप जो है अपने economic behavior को change करें, ताकि हम inflation को control कर सकें। अब यहां पर बात मेरी बहुत प्यार से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है।
लेट से आपने एक <clears throat> आ, आप ऐसा कीजिए, Economy में आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिए, रेपो रेट बढ़ा दी ताकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सके। रेपो रेट बढ़ाने से होगा क्या, डायरेक्टली ये सप्लाई साइड को इंपैक्ट नहीं करेगा, पर इकोनॉमिक एक्सपेक्टेशन को कैसे करेगा, ये इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन को कैसे करेगा। Economy में आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिए, उसकी वजह से क्या हुआ भाई, उसकी वजह से ये हुआ कि मनी सप्लाई Economy में कम हो गई, जिसकी वजह से लोग डिमांड कम करेंगे। अब लोगों के हाथ में पैसा नहीं है तो वो डिमांड कम करेंगे, पहला तो ये हो गया, ठीक है, पहला कारण ये हो गया। दूसरी चीज, दूसरी चीज, आ, मैं आपसे बता रहा था कि किस तरह से इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन को कंटेन करने में ये हेल्प करेगा। अब आप ये बात समझिए, and just give me a moment, मेरा कनेक्शन थोड़ा सा यहाँ पर वीक हो गया। <clears throat> यस यस हाँ, तो, अ, आरबीआई ने, हाँ, एक आरबीआई ने रेपो रेट को बढ़ा दिया, मनी सप्लाई को रिड्यूस कर दिया और डिमांड जो है वो रिड्यूस हो गई। अब डिमांड रिड्यूस, क्योंकि आपके हाथ में पैसा नहीं तो आप डिमांड कम करोगे चीज़ों की, डिमांड कम करोगे चीज़ों की। अब आप बात इस चीज़ को सोचिएगा, जब आपके हाथ में पैसा नहीं है तो आप डिमांड कम करोगे, that means कि आप अपने इकोनॉमिक बिहेवियर को टिल्ट कर रहे हो कि हम जाकर बाद में चीज़ें खरीद लेंगे। तो हो सकता है डायरेक्टली वो फूड एंड फ्यूल प्राइसेस पर इंपैक्ट ना डाले, लेकिन क्योंकि डिमांड साइड पर इंपैक्ट होगा, डिमांड कम करेगी चीज़ों की, तो उसकी वजह से आपका जो इकोनॉमिक बिहेवियर होगा वो होगा कि अभी नहीं खरीदते हैं क्योंकि अभी मेरे हाथ में पैसा नहीं है, अभी मेरे हाथ में पैसा नहीं है, इसलिए मैं अभी नहीं खरीदता हूँ, मैं बाद में ये चीज़ खरीदूंगा। तो समझ रहे हो इस चीज़ को। तो क्या होगा, अगर आप बाद में, लेट्स से आप कार जो है बाद में खरीदोगे, तो कार बाद में खरीदोगे तो अभी आप फ्यूल का यूज नहीं करोगे, तो demand for fuel also decreases, demand for fuel also decreases. This is the connection. So directly हम सप्लाई साइड को इंपैक्ट नहीं कर सकते, पर डिमांड साइड को इंपैक्ट करेंगे तो उनके इकोनॉमिक बिहेवियर को चेंज करेंगे, तब जाकर वो you know car का अगर चीज़ है तो फ्यूल की डिमांड को कम कर सकेंगे। I hope you are getting the point. यहाँ पर इसलिए ये चीज़ समझाई गई है। How do, how does the raising the interest rate contain inflation expectation? Inflation expectation tends to be a backward looking. तो अगर यहाँ पर देखें, when a central bank raises the interest rate, while it may not be able to increase the supply of the food and fuel, it does dampen the demand for these goods. For instance, display of higher interest rates, uh, may, many may postpone buying a new car, thus reducing the demand for the fuel. और इसकी वजह से, इसकी वजह से अब फ्यूल की डिमांड कम होगी तो इन्फ्लेशन कम होगा। और अगर आप सोचिए इस चीज़ को कि अगर आरबीआई ऐसा काम करे कि डिमांड को you know curtail करे, डिमांड को कम करे, तो रिसेशन में जाने का खतरा है, क्योंकि जीडीपी में कंजम्पशन कम होगा, इन्वेस्टमेंट कम होगा, वो सब ठीक है। लेकिन ये जो बिहेवियर चेंज किया, लेट्स से कार लोगों ने अभी नहीं खरीदा तो कार के प्राइसेस भी कम हो जाएंगे। कार के प्राइसेस कम होने का मतलब है कि कार के प्राइसेस जो इन्फ्लेशन कार में बहुत तेजी से बढ़ रहा था वो उसमें भी नहीं बढ़ेगा। तो कहीं ना कहीं डिमांड साइड को इंपैक्ट करके हम जो है ये कोशिश कर रहे हैं कि वो सप्लाई साइड के साथ मैच कर पाए। अब सप्लाई उतनी नहीं है तो डिमांड बहुत ज़्यादा थी, तो डिमांड को ही कम कर दिया ताकि सप्लाई के साथ थोड़ा सा वो मैच करने लगे और इन्फ्लेशन काबू में आ सके। तो डायरेक्टली इंपैक्ट नहीं करेगा पर इनडायरेक्टली करेगा।
Very beautiful explanation. तो point of interest rate hike आप समझ गए, बहुत बढ़िया एक्सप्लेन किया यहाँ पर एक्सप्लेन सेक्शन में। I hope कि मैंने जस्टिस किया है आपको हर एक चीज़ बताने की। कनेक्शन क्या था कि आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे वो डायरेक्टली सप्लाई साइड को इंपैक्ट नहीं करेगा, पर डिमांड साइड को इंपैक्ट करेगा, which will impact the supply side. Indirect connection है, समझ गए इस चीज़ को। और साथ में किस तरह से इंक्रीजिंग रेपो रेट <clears throat> और, अ, inflation, increasing the policy rate can you know have the linkage with the, recession. किस तरह से अगर आप रेपो रेट बढ़ा रहे हैं तो वो रिसेशन के साथ you know game play कर सकता है, Economy में स्टैग्नेशन रिसेशन जैसी सिचुएशन को ला सकता है, जो कि स्टैगफ्लेशन में भी कन्वर्ट हो सकती है अगर बहुत ढेर सारा इन्फ्लेशन है। तो Economy बिल्कुल ये नहीं चाहेगी कि इस तरह की सिचुएशन को हम लाएं, तो हम यही कोशिश करेंगे कि इन सब चीज़ों को धीरे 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 चेंज कर करके कर करके थोड़ा सा इंड्यूस करके हम चीज़ों को बेहतर कोशिश करें इस क्राइसिस को मैनेज करने की। तो आरबीआई कह रहा है कि Indian Economy is resilient, कोई बात नहीं है, हम इस सिचुएशन को मैनेज कर सकते हैं and will manage this. This is all about the point of interest rate hike. I hope you enjoy this session. आपको मज़ा आया ये समझने में कि किस तरह से हमने इंटरेस्ट रेट जो हाइक में ये कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी पाई। I hope कि आपको मज़ा आया। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, नमस्ते, जय हिंद।